सोशल मीडिया में ऐसे कई विचार फैलाया जाता है जो बहुत नफरत भरी होती है। कई यूट्यूबर्स एक धर्म की तुलना एक दूसरे धर्म से करते हैं और एक धर्म को अपने धर्म से नीचे बचा बताया जाता है। देखो, ये बात बहुत गलत है। आप कोई भी धर्म को अपने से नीचे या फिर अपने से बड़ा नहीं बता सकते, क्योंकि सभी धर्म एक समान है। और मैं ये धर्म एक समान कैसे है उसको भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। देखो, शंकर को समझ लो। शंकर ने आराधना किया, घोर आराधना किया, तभी वो शिव तत्व को प्राप्त किया और शिव शंकर हो गए। शिव तत्व मतलब भी समझ लो, जो इस शिव नाम से भी डिफरेंट है। शिव मतलब शून्य भी होता है, शिव मतलब कोई चीज़ भी होता है, शिव मतलब जिसे आप एक्सप्रेस नहीं कर सकते, शिव मतलब आप जिसे एक्सप्रेस कर सकते, शिव मतलब हर चीज़। शिव मतलब होता है वो चीज़ नहीं जिसे आप अपने मुंह में एक्सप्रेस कर सकते हो। तो शंकर ने इसकी आराधना किया और इस शिव तत्व को प्राप्त किया, तो शिव शंकर हो गए। वैसे ही गौतम, सिद्धार्थ गौतम ने भी आराधना किया, फिर वो बुद्ध बन गए, वो ज्ञान प्राप्त कर लिए, वो भी शंकर की तरह उस शिव तत्व को प्राप्त कर लिए, तभी वो शिव शंकर कहलाए। और सिद्धार्थ गौतम ने भी आराधना किया और उसे ज्ञान की प्राप्ति हुआ, तभी वो बुद्ध कहलाए। इसी तरह मुस्लिम धर्म भी में भी है, उसमें मोहम्मद ने भी आराधना किया। आराधना करने के बाद अल्लाह उसके अंदर प्रकट हुए, वो उसके सहारे बोले। लेकिन यहाँ पे मोहम्मद ने अपने आप को अल्लाह नहीं कहा, बल्कि उसे वो अपना बेटा माने, क्योंकि अल्लाह उसके अंदर प्रकट हुए तो वो अपने आप को बेटा माने। लेकिन हम एक अर्थ में कहें कि मोहम्मद भी एक अल्लाह ही है, क्योंकि इंसान इंसान को ही जन्म देता है, तो अल्लाह अल्लाह को ही जन्म देगा, और दोनों एक ही है। हम सब व्यक्ति भी अगर आराधना करें तो हमारे अंदर भी वो तत्व प्रकट हो सकता है।
लेकिन ये आराधना हमारे कई ढोंगी बाबों, बाबाओं और कई राजनेताओं के द्वारा या कई बिजनेसमैन के द्वारा ये सब चीज़ों को मिटा दिया गया है। क्योंकि अगर हम इस चीज़ को जानते कि इस चीज़ से हम उस परम तत्व को प्राप्त कर सकते हैं, तो हम उस बिजनेसमैन को कोई प्रोडक्ट नहीं खरीद खरीदते, उस राजनेता के बात में नहीं आते, या हमें कोई नेता नहीं चाहिए होता। इसी कारण ये सब चीज़ को मिटा दिया गया है या उसमें चेंजेस कर दिए गए हैं। सभी धर्म की किताबें सही तो है, सही तो है कहना ठीक नहीं है, सही तो थी, बट उसमें चेंजेस हो गए हैं। इसलिए कई लोग बोलते हैं ये ये धर्म बहुत छोटे, इसमें गलत गलत चीज़ें बताए गए हैं। नहीं, वो गलत गलत चीज़ें इस धर्म में बताया नहीं गया है, बल्कि उसमें चेंजेस किया गया हुआ है। कई लोगों ने चेंजेस कर दिया गया है उसमें, आप उसको गलत नहीं मान सकते। आप अगर समझना चाहते हैं धर्म को सही तरीके से तो आप ये मानकर चलिए, क्योंकि एक ढोंगी आदमी, कोई बिजनेसमैन या कोई राजनेता कोई अपना संगठन खड़ा करता है तो वो संगठन या वो अंधविश्वास वो कुछ ही दिन तक चलेगा या कुछ वर्षों तक, लेकिन जो धर्म में जो आस्था की बात है वो कई लाखों वर्ष तक चलता है। और लाखों वर्ष तक इसलिए चलता है क्योंकि उसे कोई मामूली आदमी खड़ा नहीं करता, उसे एक इनलाइटेडमेंट आदमी ही खड़ा कर सकता है जो उस परम तत्व को प्राप्त कर लिया है, जो उस परम तत्व में समाहित हो गया है। जैसे मोहम्मद हुए थे उस परम तत्व में समाहित, गौतम हुए थे उस परम तत्व में समाहित, शंकर हुए थे उस परम तत्व में समाहित। वही व्यक्ति ही धर्म का निर्माण कर सकता है। कृष्ण भी हुए थे परम तत्व में समाहित, राम जी भी हुए थे परम तत्व में समाहित, इसलिए तो उन्हें विष्णु का अवतार कहा गया है। विष्णु को ब्राह्मणों ने अपना परमात्मा माना है। कई लोग शिव को अपना परमात्मा मानते हैं, इसी कारण राम को विष्णु का अवतार बोला गया है, क्योंकि राम ने भी उस तत्व को प्राप्त किया है, तभी तो राम के इतने ज़्यादा फॉलोअर्स है। अगर कोई ये ढोंगी आदमी होता तो इतने फॉलोअर्स नहीं बनते, बनते तो बस कुछ ही दिनों, कुछ वर्षों के लिए, क्योंकि सभी को पता लग जाती है। लेकिन हमारी आत्मा तो उसी परम तत्व में मिलना चाहती है, इसी कारण हम जितने भी पढ़ लिख लें फिर भी हम धर्म में आस्था रखते हैं, कोई ना कोई धर्म है, चाहे वो नास्तिक क्यों ना हो, वो भी किसी न किसी धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं।